Hello Friends मैं हूं Deepak Sharma, आप सबको अपने Electrical Duniya channel पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में जो हम लोग कनेक्शन करने वाले हैं वो है Mixer और पोली डोजिंग का, जिसमें हम लोग पोली डोजिंग मतलब ये होता है दोस्तों, STP के अगर वीडियो आपने मेरा देखा होगा तो इससे क्या होता है कि पोली इसमें ये क्या होता है, Mixer है जिससे मिक्स करते हैं, और इसको Mixer से क्या होता है कि मिक्स करने पोली को मिक्स करते हैं और डोजिंग्स को से क्या होता है कि हम लोग सेंट्रीफ्यूज के पास ले जाते हैं, जहाँ पे हम लोग केक को बनाते हैं, सलज को। यहाँ पे जो कनेक्शन करने वाले हैं ये आप नेम प्लेट इसका देखेंगे मोटर्स का, तो इस पे पूरा डिटेल्स आपको दे दिया रहेगा कि कितना एम्पियर्स का है, कितने किलो वाट्स का है, पूरा ए टू जेड डिटेल्स दे देता है। वैसा ये Mixer है दोस्तों। STP के अगर आप बारे में जानते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, और हमारे चैनल पर नहीं होते चैनल को सब्सक्राइब कर भी लीजिएगा। इसका ये नेम प्लेट है, इसका भी हम लोग यहाँ से डिटेल्स देख सकते हैं। अगर टर्मिनेशन का देखें तो ये हमारे पास जो भी टर्मिनेशन है ये हमारा स्टार कनेक्शन में अभी बनाया गया है। अगर आप चाहें तो इसको डेल्टा में भी बना सकते हैं। उस पर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं कि डेल्टा पे कैसे बनाया जाता है और स्टार पे कैसे बनाया जाता है। ये जो है डोजिंग को हम लोग यहाँ से परसेंटेज बढ़ा सकते हैं कि कितना पे होना चाहिए सेट, तो उसमें सेट रहता है ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी ऐसे सेट रहता है। देखिए दोस्तों, STP का आज के टाइम में बहुत ही काम हो रहा है। आप हर सिटी में आपको देखेंगे तो वहाँ पे STP का काम होते ही रह रहा है। यहाँ पे मुझे टर्मिनेशन करना है, ये जो है डोजिंग के लिए है, और इस ये आपको जो अभी दिख रहा है ये हमारा Mixer का है। ये ग्लाइंड भरने होगा हमें, और ये हमारा कवर्स है जो बहुत ही छोटा है। छोटा हमें ग्लाइंड भरने के लिए बहुत ही दिक्कत होती है, तो ग्लाइंड हम लोग जो भरेंगे यहाँ पे ये बहुत ही सावधानी से भरेंगे। जैसे आपने डोजिंग का देखा वो भी छोटा ही है, और ये भी Mixer का है जो भी वो भी बहुत ही छोटा है। ठीक, जैसे मैं यहाँ पे एक ग्लाइंड भर चुके हैं और जो आप ये देख रहे हैं। अब क्या है कि Mixer का भी ग्लाइंड्स हमने भर चुका है। आप आसानी से इसको नहीं भर सकते क्योंकि जितने छोटा होता है उतने तकलीफ होता है, तो आप सावधानी से भरिएगा ताकि जो टर्मिनेशन में ग्लाइंड टच नहीं हो। अगर टर्मिनेशन में ग्लाइंड टच होगा तो शॉर्ट होने की ज़्यादा चांसेस रहती है और उसके कारण ट्रिप मोटर्स होने लगती है। अगर आपको स्टार डेल्टा कैसे बनाते हैं या स्टार कैसे बनाते हैं, डेल्टा कैसे बनाते हैं, अगर वो वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए यहाँ पे जब लगाएंगे तो ये टच होने का ज़्यादा चांसेस रहता है ग्लाइंड को, ग्लाइंड में, तो इसलिए आप ग्लाइंड्स को अच्छे तरीके से फिट करिएगा ताकि बॉडी में उसके टर्मिनेशन में टच ना हो।
तो लक्स भी भर देंगे और उसके ऊपर टेप्स भी मार देंगे। जैसे इसमें आप देख रहे हैं मैंने ऑलरेडी टेप मार चुका है, सिर्फ इसका कनेक्शन करना है। ये हमारा स्टार कनेक्शन है जो एक साइड से शॉर्ट कर दिया गया है, तो उसी को स्टार कनेक्शन बोलते हैं। अगर डेल्टा कनेक्शन रहता है, जब एक दूसरे के सामने से कनेक्ट रहता है, शॉर्ट रहता है, वो हमारा डेल्टा कनेक्शन रहता है। इसमें कहीं पे भी हम लोग एक साइड में अगर स्टार साइड है तो हम लोग जिस तरह शॉर्ट नहीं किया गया है उस साइड में हम लोग सप्लाई देंगे। अगर डेल्टा रहता तो हम किसी भी साइड में सप्लाई को दे सकते थे। अब इसका कंट्रोल वायरिंग कैसे किया जाएगा, मैं इसके बाद एक वीडियो लाऊंगा, उसमें एक आपको कंट्रोल बताऊंगा। इसमें सिर्फ पावर वायरिंग बता देता हूँ। देखिए मैंने इस पे क्या किया, जैसे ये आर वाई और बी फेस कनेक्ट कर दिया है। जिस साइड में टर्मिनेशन शॉर्ट नहीं किया गया था उसके विपरीत में आर लगाया, उसके बाद वाई और उसके बाद बी, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं। और इसको बिल्कुल सावधानी से करना है ताकि एक एक जो टर्मिनेशन है, एक, एक जो फेस है दूसरे फेस से टच ना हो। अगर एक फेस दूसरे फेस से टच करेगा तो हमारे मोटर जो होगा शॉर्ट हो सकता है और ट्रिप करेगा पहले ही। अगर ट्रिप करता है, अगर उससे ज़्यादा करंट रहता है तो हमारा मोटर को भी इफेक्ट ये कर सकता है। इसलिए इसका कनेक्शन करते टाइम में बिल्कुल सावधानी से हम लोग कनेक्शन करेंगे इसका, ताकि एक फेस दूसरे फेस से टच ना हो। और उसका फिटिंग जो है पूरे अच्छे तरीके से टाइट करेंगे ताकि जो लूज कनेक्शन भी नहीं रहे। लूज कनेक्शन की वजह से भी प्रॉब्लम बहुत सारी हमें आती है, ठीक है। तो देखिए मैंने ऑलरेडी इसको फिटिंग कर दिया है, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। मैं इस Mixer का कनेक्शन कर चुका हूँ और इसके बाद से सेम कनेक्शन जो है इस हमारा Dosing का है और कोई भी चेंजेस नहीं है। अगर आपको सिर्फ चेंजेस होगी तो अगर रिवर्स में घूमता है तो आर को वाई के जगह पे लगा दीजिएगा और वाई को जगह पे आर और आर के जगह पे वाई को। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।